आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Everyone, question given है which one of the following statements regarding mitochondrial membrane is not correct? यानी mitochondrial membrane के रिगार्ड में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? ऑप्शंस हैं the outer membrane is permeable to all kinds of molecule, the enzymes of electron transfer chain are embedded in the outer membrane, the inner membrane is highly convoluted forming a series of infoldings and the outer membrane resembles a sleeve. ठीक है, तो अगर हम सबसे पहले बात करें किसकी, के माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, अब माइटोकॉन्ड्रिया में बेसिकली उसकी लेयर कितनी होती है, बेसिकली टू लेयर्स होती है। ठीक है, एक तो कौन सी रहेगी उसकी आउटर मेम्ब्रेन और दूसरी कितनी कौन सी रहेगी उसकी इनर मेम्ब्रेन। तो अगर बात करते हैं सबसे पहले आउटर मेम्ब्रेन की, आउटर मेम्ब्रेन कैसी रहती है, जनरली वो होती है स्मूथ, ठीक है, एज वेल एज उसका नेचर कैसा रहेगा, परमिएबल। ठीक है, यानी वो क्या अलाउ करेगी, वो ट्रांसफर अलाउ करेगी किसका, स्मॉल मॉलिक्यूल्स का और एंजाइम्स का। यानी बेसिकली हम ये बोल सकते हैं जो उसकी जो आउटर लेयर है, आउटर मेम्ब्रेन जो है वो क्या करेगी, परमिएबल रहेगी, हर टाइप के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके लिए क्या रहेगी, वो परमिएबल रहेगी। ठीक है, अगर नेक्स्ट बात करें कि वो बनी हुई कैसी रहती है, उसमें क्या रहते हैं, पोरिन्स रहते हैं। ठीक है, कैसे रहते हैं, पोरिन्स करके प्रोटीन्स रहते हैं जो क्या काम करते हैं, चैनल का काम करते हैं। अब इन चैनल से क्या हो रहा है, बेसिकली चैनल्स के थ्रू ही ट्रांसपोर्ट हो रहा है। ओके, नेक्स्ट हम बात करें किसकी, इनर मेम्ब्रेन की। अब माइटोकॉन्ड्रिया की जो इनर मेम्ब्रेन होती है उसका नेचर कैसा होता है, वो होती है सेमी परमिएबल। कैसी रहेगी वो, सेमी परमिएबल। सेमी परमिएबल से हम ये समझ सकते हैं कि वो हर एक प्रोडक्ट को अलाउ नहीं करेगी, बहुत चुनिंदा जो रहते हैं उन्हीं को अलाउ करेगी। ये रीजन कैसा होता है, बेसिकली एंजाइम रिच रीजन होता है। कैसा रहेगा, एंजाइम रिच रीजन होता है। और इनर फोल्डिंग्स मतलब अगर हम देखते हैं कि जो इनर मेम्ब्रेन है वही फोल्ड फॉर्म करती है और क्या फॉर्म करती है, क्रिस्टे फॉर्म करेगी। क्या फॉर्म करेगी, क्रिस्टे फॉर्म करेगी, जिसे हम क्या बोलते हैं, इनर फोल्डिंग ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, और इन क्रिस्टेज में क्या रहते हैं, बेसिकली ये बियर करते हैं ऑक्सीजोम्स। क्या रहते हैं इनमें, ऑक्सीजोम्स रहते हैं। और जो हम देख सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है, ठीक है, उसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल एंजाइम्स होते हैं, कौन से, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल एंजाइम्स है वो भी इनर मेम्ब्रेन में होते हैं। ठीक है, अगर हमें ऑप्शन देखना हो कि कौन सा करेक्ट है तो सबसे पहले देखते हैं कि the outer membrane is permeable to all kind of molecules, ये ट्रू होगा। The enzyme of electron transfer chain are embedded in outer membrane, ये रॉन्ग होगा क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के एंजाइम है वो इनर मेम्ब्रेन में होते हैं। Next, the inner membrane is highly convoluted forming a series of infoldings. Inner membrane ही क्या फॉर्म फॉर्म कर रही है? क्रिस्टे फॉर्म कर रही है, जिसे हम क्या बोल सकते हैं? इन फोल्डिंग्स। जैसा कि यहाँ स्ट्रक्चर में हमें दिख रहा है, ये क्या फॉर्म करती है? इनर फोल्डिंग्स फॉर्म करती है और इसी को हम क्या बोलते हैं? क्रिस्टे। ठीक है, ये आउटर मेम्ब्रेन जो है ये कैसी रहेगी? कंप्लीटली परमिएबल, और इनर मेम्ब्रेन कैसी रहेगी? सेमी परमिएबल। और जो आउटर मेम्ब्रेन है उसका जो स्ट्रक्चर अगर हम देख सकते हैं तो वो कैसा स्ट्रक्चर फॉर्म करती है, उसको रिजेंबल करती है एक स्लीव की तरह। ओके, तो जो हमारा आंसर होगा यहाँ पे वो होगा ऑप्शन नंबर बी। कौन सा होगा? Option number B. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।